इन्वी शर्मा शो में आप सभी का स्वागत है मैं हूँ आपका होस्ट इन्वी शर्मा इन दिनों यहने कि एप्रिल में और खासकर जून या में जून के वक्त हीट स्ट्रोक या संस्ट्रोक या धूप लगना जिसे कहते हैं एक आम बात हो जाती है क्योंकि इस शेत्र की गर्मी कुछ ऐसी रहती है कि यहाँ पर स्ट्रोक और हीट स्ट्रोक के केसे से जादा होई जाते हैं तो अगर संस्ट्रोक हुआ या धूप लगना हुआ तो क्या करें उसके उपायोक्चार क्या है और उसे कैसे बचना और उसके लिए क्या-क्या साउधानिया बरक नहीं पड़ती है यह जानने के लिए आज हमने यहाँ पर बुलाया किसी और को नहीं बलकि डिस्ट्रिक्ट सिविल सर्जन डॉक्टर देवेंदर पातुरकर सहब को जो आज हमें बताएंगे कि संस्ट्रोक क्या है और संस्ट्रोक से कैसे बचना हम आपको यह बता दे कि इस से पहले नाकपुर आने से पहले डॉक्टर देवेंदर पातुरकर अकोला बंडारा और गोंदिया में भी सिविल सर्जन का कारिय कर चुके हैं और यह स्टेट ट्र पर आये हैं या पर सर जैसे कि मैं इंट्रोक्षन बता रहाता है कि संस्ट्रोक और हीट्स्रोक कि सब्सक्र क्या यह दोनों अलग होता क्या है अर्पने शरीर का जो कंट्रोल है वह जाता है तो होता है इससे ज़्यादा होता है तो आपन उसको स्वेटिंग के जरीए लॉस करते हैं पसीना आता है हिट कम हो जाती है अगर यह नहीं हो पाया हिट इतनी बढ़ गए कि इस स्वेटिंग मेकानिजम जो है बाड़ी का दिस्टर्ब हो गया तो फिर हीट स्ट्रोक होता है तो जैसे सांस्ट्रोक करें आपने या धूप लगना जिसको बोलते हैं आम तोर पर यह सब एक जी बात है एक ही बात लेकिन स्ट्रोक के भी टाइप होते सबस्कें किसको अफ़ेट करता है इट स्ट्रोक उसपर दो टाइपस बताये उसके एक उन लोगो है जो दूप में दिखाई देता है जो दोप में बहार काम करते हैं आउटडोर वर्गस जिसको हम कहें जो आरमी के लोग है जिनको दूप में काम करना पड़ता है और इन लोगों में यह जो हीट्टोक रहता है इसमें एकजर्शनल हीस्टोक कहते है कि कडी दूप में ज़रुद से ज़्यादा फिजिकल एकजर्शन हो मेहनत हो गए तो उसकी वजा से इत रोक होता है अधवी construction workers और दूसरा जो है जो बिना मेहनत का काम करने वाले लोग हैं जैसे छोटे बच्चे हो गए बहुत बुड़े लोग हो गए या बच्चे जो जो किसी कारण से बिमार हे इन लोगों में जो होता है उसमें मेहनत का का बढ़ने से होता है लेकिन इनको एक्जर्शन रहे गा ऐसा जरूरी नहीं लेकिन सर् यह अगर महनत काफि सारी नहीं करते हैं, और हिट के लिए यह वाड़ी जो इनकी हीट के लिए यूस टू नहीं है, तो इनको हीट स्टोक हो सकता है, लेकिन नॉन-धमच्णल हीट स्टोक होने की संभावना, छोटे इंफंट्स जिसको हम कहते हैं, बच्चे, इंफंट्स और बुढे लोग इसमें ज़्यादा होती है resistance power जिनका कम है resistance power कम है heat control का जो mechanism में बाड़े का वो इनमें नाजुक रहता है infant जो रहते है एकदम छोटे बच्चे इनमें heat control करने का जो mechanism में डेवलप नहीं हुआ रहता है इस वोचे से इनकी chances इनसे चांसे ज़्यादा रहते हैं लेकिन जैसे आम तोर पर यह भी दिखा गया है जैसे कार अगर किसी कारण से गर्मी में या गरम माहौल में पार्क है वहाना पेड़ यह चाओ है और उसके अंदर गाड़ी गरम हो गई है और अगर उसमें हम बैठे और फिर बाद में चलाना शुरू कर दे तो तब भी यह चांसे है यह बहुत बड़ा कारण है कि कार में हमेशा जो खाली कार है उसको लॉक रखना चीए और च्छाव में पार्किंग करना चीए कहते है कि कार के अंदर का जो टेमपरेचर है अगर कार धूप में खड़ी है तो दस मिनिट के अंदर अंदर का टेमपरेचर साथ डिग्री से बढ़ सकता है और समझो बाहर का 7 degrees in 10 minutes, that's what they say, और 21 degrees बाहर का temperature है, उसमें कार खड़ी है, तो within no time it can go and attend 49 degrees centigrade temperature, तो खाली कार हमेशा लॉक रखेगा, और इसका ख्याल रखेगा कि कार में आपके कोई छोटे बच्चे या बुड़े या आपके जो घर के पेट से वो नार है, आम तोर पे शोक गाड़ी में रहता है, गाड़ी के अंदर लॉक है, तो फिर ये chances है कि फेटल काफी फेटल होता है, फेटल रह सकता है, पेट्स के बारे में और एक तकलीफ है कि वो सिवेट नहीं कर पाते हैं, बाड़ी हिट को डिसिपेट या इवापरेट करने के लिए उनमें स्वेटि इसकी शिकार बनते हैं, अभी आपने कहा कि इसे कुछ सिम्टम्स होते हैं कि पता जल सकता है कि यह एक्जर्शनल है, यह नौन एक्जर्शनल है, शिम्टम्स तो सेम रहेंगे, सिम्टम में कोई फर्क नहीं पड़ता है, खाले हम उनका एज और कहा उनको यह तकलीफ हुई इसको फर से हम यह डिसाइड कर सकते हैं, कोई आउड़र वर्कर है मेहनत करने वाला कंस्ट्रेक्शन का मजदूर है, उसको तकलिफ हुए तो जाहर है कि वह धूप में कड़ी मेहनत कराता, उसको एक्जर्शनल इस टोक हुआ, जहां तक उसकी होने वाली तकलिफ है या जो जिसको बोलते हैं तो यह होता है श्कीन पर बने से हीट राश होता दब कैसे हो दो ज़्य है और यह इसका एकसे ब्लॉकों यह भूना ऐख सो पर जैसे हम यहीठ सेु diver गरमी की बात करते हैं, यह है इसकी भी कुछ लेवल से हैं जैसे मैंने कहा कि पहला हीट रैश हो गया तो हीट क्रांप्स हैं कि कोफिज कर चलने में वहतं में जैसे पर की काफ की मसल जिसको बोलते हैं, या कभी-कभी पेट एंच में काफी दर्द होता है और यह इसलिए होता है कि heat stroke या heat की वज़ासे excessive heat की वज़ासे fluid और electrolyte जो है वो body में कम हो जाते हैं इसके वज़ासे यह muscle cramps होते हैं कड़ी धूप में जो है अगर खड़े हैं हम या काम करना है तो जो blood vessels है शरीर के तो नीचली हिस्से में जो blood vessels dilate होती है इनका आकार बड़ा हो जाता है तो शरीर का खुद नीचली हिस्से में जमा होता है और brain को उतना supply हो नहीं पाता तो suddenly patients faint feel करते हैं और गिर सकते हैं गिडीनिस चकर आते हैं faint feel करते हैं गिरते हैं इसको heat syncope कहते हैं next is heat exhaustion तो heat exhaustion में यह हैं कि नौशिया है vomiting है उल्टी होना भूक ना लगना temperature 30 degrees तक रहना काफी सारी sweating होती है चमड़ी देखो त्वचा देखो तो वह ऐसी ठंडी और ऐसे गीली लगती है डिजीनेस रहता है डालेटेड रहता है डालेटेड ने ऐसे गीली नहीं इसमें नहीं रहता हूं कि अभी चालू है तो बाड़ी कोशिश करें कि heat loss हो तो इन सारी चीजों के साथ अगर कोई आता है उसको हम heat exhaustion कहते हैं इसमें क्राइम्स भी रह सकते हैं और यह अगर इसको हमने treat नहीं किया या इसमें अगर patient की या जिसको हुई यह तकलिव उसकी care नहीं की गई तो यह आगे जाक में काफी temperature 40 degree उससे ज्यादा बढ़ जाता है अब क्या होता है कि अभी वो sweaty mechanism body की fail हो गई है तो अभी sweating नहीं होती और आप skin देखो तवचा देखो patient की तो वो आपको ऐसा dry लगेगी सूखी लगेगी sweating नहीं देखेगा it is hot sort of hot skin hot to feel मतलब यहाँ वो body evaporating mechanism जो है वो फेल हो गया है sweating नहीं होती इसलिए dry skin रहेगी hot to touch रहेगी और temperature 40 degree उससे ज्यादा रहेगा brain जो affect होता है उसकी वज़ा से strange behavior करेगा patient confused रहेगा agitated रहेगा हो सकता है उसको hallucination हो आवाज के या इसके कुछ सुनाई देऊ उसको hallucination कहते हैं वो भी हो सकते हैं आपका nervous system पूरा nervous system affect होता है उसमें और they can even have convergence जटके आना जिसको कहते हैं और कोई respond नहीं करते हैं आप क्या ब सब्सक्राइब करते हैं तो हर एज के लोगों के साथ यह हो सकता है जैसे हमने पहले देखा कि दो टाइप दिके एक्जर्शनल और नॉन एक्जर्शनल के तो एक्जर्शनल में जो है कि बाहर जो कड़ी धूप में मेहनत करते हैं construction workers हैं या destitute से जिनको कोई मकान नहीं है और हमेशा दूप में पड़े रहते हैं या alcoholics है जो जिनका कोई ठिका ना ने और alcohol का उनको addiction है वो दारूपी कि अगर कही दूप में रह गए उटके पात देखने वाला कोई ने तो उनको हो सकता है military personnel who had to parade दूप में उनको काम करना पड़ता है वो है athletes है आपने देखा हूंगा कि tennis matches में काफी beach beach में वो break में वो drinks लेते रहते हैं that is to maintain balance of fluid and electrolytes कैसे आप लोग इसको करते कि वह सफिशेंट है dehydration और balance का जो है देखिए कि पेशाब जो होती है तो वह पेशाब आपको नार्मल रंकी और नार्मल क्वांटिटी में होनी चाहिए अगर यह काफी dark color की है dark yellow color के तो और कम हो रही है तो इसका मतलब आप dehydrated है तो एक ही तरीका रहता है कि sufficient water consumption करें sufficient electrolytes रखें एहम सवाल जो खासकर हमारे rural area के जो लोग है वो दर्शक है जो देख रहें इसको कि immediate medical aid नहीं मिल पाता अगर धूप लगए तो कोई first aid की उपा है जिससे वह डॉक्टर तक पहुंचने तक है medical services मिलने तक वह आपने आपको बचार से देखिए कहां heat stroke आदमी को हो जाए इसकी कोई guarantee नहीं इसलिए first aid के तौर पे जो भी साथ में है उसके साथ में हो या किसी ने notice कि इसको अभी तकलिफ हो रही है तो heat stroke होता है इसलिए कि heat बहुत जादा है तो naturally first aid में वह सब काम करने चाहिए जिससे heat से वह victim का patient का आदमी का बचा हो तो उसको पहले तो आप ठंडे जहां च्हांवा ऐसे जगा हिलाई है दूसरा उनकी जो कपड़े पहने हुए वह निकाले आप तिसरा जो temperature बढ़ गया है बड़े का वह कम करने के लिए हमको कोई चीज इस्तेमाल करने पड़ेगी जैसा ठंडे पानी से या कुनकुने पानी से या इवन मिलता है तो बर्फ के ठंडे पानी से भी आप उनको स्पंजिंग कर सकते हैं इवन नैला सकते हैं कर सकते हैं जिससे वह temperature कम हो डियाइड्रेशन होता है उनको आप ड्रिंक्स दे सकते पानी या लिम्बू का शर्बत या इस तरह का उनको फ्लूइड पीने को दे सकते हैं फैन चला सकते हैं अगर इंडोर हैं आप रूम में है तो फैन या इसी चला सकते हैं जिसके वजह से युमिडिटी भी कंट्रोल हो रही है पुरूशन को भी मदद हो मतलब हर तरीके से बौड़ी को कूल करना है हर तरीके से और जैसे यह तर्मामेटर से गिन सकते हो कि कितना टेंपरेचर है तो 38.3 या 38.8 के हिसाब से कम हो गया टेंपरेचर तो आप यह जो सारी नुस्क्य है यह बन कर सकते हैं मतलब बॉड़ी ने भी कंट्रोल ले लिया है 38.6 या 38.3 या 38.8 तक उतरते तक आप कोई चीज़े करना पड़ेगा उसके बाद आप रोक सकते हैं क्योंकि आम तोर पर देखा गया कि गिली पट्टी माथे पर लोग हां माता है चाती है पेट है पाव है एक्चुली हर जगह है हर जितने आप बॉड़ी पूरा स्पंजिंग कर सकते हो करना है तो यह न हो तो इसके लिए कोई उपार उप्चार जाहिर है कि धूप के हीट के संपर से आपको अपने आपको बचाय रखी है तो धूप में आप निकलो ही मत घर से या निकलना बहुत ज़रूरी है तो ऐसा समय ढूंडो जब धूप कम रहती है निकलने के पहले खुद को हाइडेटेड रखे अच्छा सारा फ्लूइड इंटेग रखे आपका कुछ खापी के निकले बाहर जो बदन में कपड़े हो हीट अपसार्व करन मेहनत का काम करना आपकी मजबूर है तो थोड़ा बीच में ब्रेक लिया करो च्छाव में रुका करो इस तरह से आप आपने आपको बचा करका सकते हैं यह जब ज़रूरी है इलेक्ट्रलाइट पाउडर लेना ज़रूरी है ऐसा उन्हां जब स्वेटिंग चाला है तो उन लिया तो चलता है अधर वाइस नॉर्मल यह अपन निकलते हैं तो अपने को इलेक्टरलाइट की उतनी जुरूत नहीं पड़ते हैं पानी का सेवन ज्यादा जरूरी है सर आप एक मेडिकल प्रोफिशन को बिलॉंग करते हो और हाव फार यू बिली दिस और नॉट नॉट लेकिन पूछ नहीं होता है तो हाव फार इस तो करता है मतलब असर तो करता है पैज असरदार इसलिए हैं कि आप देखिए प्याचका अगर आप जूस निकालते हो तो काफी ठंडा रहता है और जो किया जाता है घरेलू नुसकों में इस्तमाल प्याचका वह इस तरह किसे हैं कि जिसको धूप लगी हैं जिसको हीट स्टो कम कहते हैं या हीट एक्जॉट्शन है पेशन को बुखार हैं तो उसमें ये प्याचका रस निकालके खास करके उसकी हतेली सर पे छोड़ना बालों में छोड़ना पाउं को लगाना इस तरह से इसका इस्तमाल होता है और जो हमने प्रिंसिपल देखा है कि कूल करो बॉड़ी को यहापरोशन को मदद करो ठंडा करो इसमें कारिगर साबित होता है अब साथ में जेब में रखके गुमने की जहां तक बात है तो मुझ कहां से लाओ इस तरह से काम आता हूं अलावा इसके कोई ड्रिंक्स है सब्सक्राइब करोगे कि समर में यह जैसे कोका मिश्काश अभी गर्मी का सीजन है आम का पना जिसको बूलते आम कच्छी कहरी का शर्बत जो है या कोका म का शर्बत है काफी इनेरंडली यह ठंडे प प्राब्लेम करती हैं कैफिन में वो गुंदर्म है अलकोहल में वो गुंदर्म है तो यह चीज़ें अवाड करनी चाहिए मतलब कैफिन जिसमें हो यह ना ले ना ले कैफिन कंटेनिंग डिंक शुड नॉट बी टिकन मतलब टी एंड कॉफी इस आउट और कुस्ट इस आउ होता है अमदाबाद में इस पे काफि सारा काम हो चुका है नाकपूर में हुआ है और अब यह होने भी जा रहा है इसमें जो स्टेक होल्डर्स एजन्सी है गोवर्मेंट की तरह आप से या नॉन गवर्मेंटल ऑर्गनाइज़ेंश या जनरल पब्लिक हैं तो इन सब का सह है कि हीट स्ट्रोक है क्या और कब उसने क्या करना है हिस्ट्रोक से बचने के लिए अगर हो जाता है तो उसके बाद में क्या करना है इस बारे में जनरल लोगों को एक अवेर्नेस क्रेट करना है जानकारी देना है यह एक चीज़ है दुसरा अभी वेदर सैटलैट्स अपन पाच छी दिन के लिए एडवांस फोर्कास्टिंग वेदर का चलता है हीट वे उस बुलेटिंस निकलते हैं हीट वे वार्निंस कलर कोड़ेड वार्निंस भी अलर्ट भी जारी होते हैं और अगर इसके सब के बावजुद अगर तकलिफ हो तो जहां एडमिशन होती है दाकेल वार्ड या कोल्ड रूम्स बनाए जाते हैं जिसमें पिशन को ठंडा रखने की स्पंजेंग की और बाकी पूरी ट्रीटमेंट की हो सकता है कभी कभी डिहाइड्रेशन इतना ज्यादा हो कि मुझ से जो डिंक्स लेते हैं पानी पीते हो परयाप ना हो तो इंट्राविनस स वह भी होती है और जो जनरल मेजर से रेलवे स्टेशन पर आपने देखा होगा गोंदिया रेलवे स्टेशन पर यह चीज़ है और नागपूर में भी मेरे खाल से कि वाटर मिस्टिंग होता है जहांसे ट्रें से लोग उतरते हैं चड़ते हैं तो एक फाइन पानी का स्प् से कालेजे से आफिसे से तो इनका टाइमिंग बदल के हम इसमें थोड़ी रहात पा सकते हैं और जो वाटर कियोस्क है पान कोई जिसको कहते है मराथी में या जो ग्रीनेट से स्क्वेर्स पर ग्रीनेट लगाते हैं जहां पर ट्राफिक सिनेल के वाइसे लोगों को काफी सवाल इसलिए कर रहा हूं कि अभी हाली में नियूस्पेपर में खबरे थी कि केला में थर्टी सिक्स डिग्री टेंपरेचर था और वहां लोगों को हीट स्टोक होने लागा जबकि नाग्पूर में 47 डिग्री 46 डिग्री के बावजुद भी संस्टोक के कैसे नहीं के बरा मेडिकल टर में हम कहते हैं कि आपका जो इंवरानमेंट है उससे आपका बाड़ी का मिलाप हो जाता है तो जैसे हीट स्टोक या इसकी जो लेवल से वह अलग जगा पे रहते हैं जो लोग उनके लिए अलग-अलग हैं हम प्लेंस में रहने वाले लोग हैं हमारे लिए 40 डि काम हो वहां पर अगर 30 डिग्री से ज़्यादा बढ़ गया तो उन लोग को संस्ट्रोक होने के संभावना रहते हैं तो जैसे आपने कहा कि अक्लेमेटाइजेशन इस इन इंपॉर्टन तो क्या इसके साथ हुमिडिटी का भी रोल है साथ मतलब कहीं ही हुमिडिटी का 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 नहीं कर पाई इसलिए अगर क्लाइमेट हाट और हुमिड दोनों है तो हिस्तों के चांसे ज्यादा आप कहरें कुछ कलर कोड की बाद करें तो यह कलर कोड क्या होता है और कैसे हम परखेंगे कि डेंजर लेवल कौन सा है चार कलर कोड उन्होंने बताए इसमें कि पहला जो प्लाइनिंग जो रहता है डिसास्टर से जो रहता है उसकी तरफ से होता है आएमडी के तरफ से इंडियन मिटरलोजी डिपार्मेंट की तरफ से यह अलट जाली होते हैं दूसरा जो कलर है येलो है इसमें आपको थोड़ा सा हीट से बचना चाहें और जो वलनर्वल काफी जादा बढ़ गया है जो सीवियर कंडिशें से हीट की ये दो दिन तक लगातार चलती है और इंटेंसिटे में आगे भी तीन-चार दिन चालू रहती है तो इसमें आपने को जो वलनरेवल पॉपुलेशन है इनकी जादा हिफाज़त करनी चाहिए और हीट से बचना है और सब एच के लोगों में सब एच ग्रूप में इसमें हीट-related illnesses होने के सम्वाना बहुत जादा बढ़ जाती है तो ग्रीन इस सेफर येलो इस येलो इस विन शूट सिट अपन टेक नोटिस या और इंज औरेंज इस यू रेंजिस यू रेंजिस यू रेंजिस यू रे एक्स्ट्रीम केरिज नीडिट तो सेव दोज वार व्लनेरेबल वार प्रोन टू डेवलोपिंग जैसे कुछ नॉर्धन साइड में बात करो राजिस्थान डेल्ली साइड पर एक लू की बात करते हैं तो यह हीट वेव चल रहा है तो हीट वेव एग्जैक्ली होता क्या मत पर पोस्टर यहें संपर रहे नारमल वहां के रहें से बढ़ गया से समझाड़े चार डिगरी से आगे चेड़िकरी तक उपर चड़ गया, तो उसको हम simple heat wave कहते हैं, अगर यह difference जादा है, 6.4 degree centigrade से भी जादा बढ़ गया है, तो उसको हम severe heat wave कहते हैं, इस तरह से उसका classification है, सर समय के अब हमें इस कारिकर्म को रोगना होगा, लेकिन उससे पहले एक सवाल पूछना चाहता है, कि long term strategies भी कुछ planning करती कि यह government या आप जैसे लोग बैटके इसमें decide करते हैं, long term strategies क्या होनी चाहिए, तो इमेडियेट मचस तो ठीक है, हमने आज के लिए care कर लिए, ग्लोबल वार्मिंग हम सबका एक responsibility है, सबको ग्लोबल वार्मिंग क्या है पता है, और इसको कम करने के लिए और in general heat stroke की effects कम करने के लिए उसको बचने के लिए long term planning जो है, उसमें अभी afforestation या green cover बढ़ाना, यह बहुत जरूरी है, महाराष्टर गवर्मेंट में यह हो रहा है already, काफी सारे पेड़ हर साल हम लगाते जा रहे हैं, दूसरा जो है water conservation करना चाहिए, पानी waste करना विल्कुल ठीक नहीं, पानी बचा के इस्तमाल करना चाहिए, तके hydrated atmosphere या, और तिसरा जो है कि जो आपने energy sources है, alternative energy sources का इस्तमाल ज़रूरी है, ताकि global warming कम हो, non-conventional energy sources like solar energy, इ बहुत हो शुक्रे सार, चलते लिएक message आकर, एक line का हो जाए, मैं दर्शकों से यहीं कहूंगा कि विदर में हम सब लोग गर्मी से कापी वाकिफ है, इसके बावजूज, जैसे जिनको यह हो सकता है, छोटे बच्चे, बुढे लोग, बिमार लोग, इनको बचाने के लिए आप खास प्रयासरत रहें और खुद को भी गर्मी के परिणामों से बचाया रखें, हीट्स्रोक से बचें, थैंक यू, थैंक यू वेरी मुच शर्व, प्लेजर टॉक्नी तॉक्यू थैंक यू शर्व झाल